नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दिवाकर दत्त शर्मा और आप देख रहे हैं discover New. तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, वर्ष 2019 का जो question paper है उसको हम सॉल्व कर रहे हैं। तो ये उसकी क्या है, थर्ड थर्ड पार्ट है। इससे पहले मैंने क्या कर दिया, सेकंड पार्ट और फर्स्ट पार्ट को डिस्कस कर दिया है। और साथ ही साथ प्रीवियस ईयर के मैंने 2015 से लेकर 2021 तक के सभी क्वेश्चन, सभी जितने भी प्रीवियस ईयर के बीएड के एंट्रेंस के पेपर थे उनको सभी को डिटेल्ड में सॉल्व किया। Detailed in the sense mathematics के भी आपको प्रॉपर हर एक क्वेश्चन का मैंने आंसर प्रोवाइड करवाया है, किस तरह से सॉल्व हुआ, क्या कॉन्सेप्ट्स यूज़ हो रहे हैं। साथ ही साथ मैंने बताया है टीचिंग एप्टीट्यूड को, कमीशंस को, हर एक चीज़ को मैंने होलिस्टिकली कवर करने की कोशिश करी है। तो इसी में, इसी सीरीज़ में हम क्या कर, करने वाले हैं, क्वेश्चन नंबर 2019 के थर्ड पार्ट को सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, थर्ड पार्ट में क्या कवर करेंगे हम, 10 क्वेश्चन जो हमारे सेकंड पार्ट के बाद के रह गए थे उसको हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो हम जल्दी से क्या करते हैं, थर्ड पार्ट की ओर मूव करते हैं। तो थर्ड पार्ट का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है वो क्या है, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी कहा है, तो यूट्यूब चैनल पे आपको बहुत से ऐसी बीएड से एंट्रेंस रिलेटेड वीडियोस मिलेगी। मैंने जैसे कि कहता रहता हूँ आपको, आपको किसी भी किसी भी यूट्यूबर पर हंड्रेड परसेंट रिलाई नहीं करना है, क्योंकि मैंने वहाँ पे देखा है कि कुछ एक यूट्यूब पे अभी भी आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं मिल रही है। तो करेक्ट इन्फॉर्मेशन का मतलब क्या है कि कुछ एक जैसे कि कोई आपकी कमीशन से रिलेटेड क्वेश्चन होते हैं वो किताब में मिसप्रिंट है। आप क्या करते हो बेसिकली, जो यूट्यूब जिन्होंने वीडियोस बनाई हैं उन्होंने क्या किया है, किताब से उन क्वेश्चंस को पढ़ते हैं और जो उन किताब में उनकी आंसर्स कीज होती हैं वहाँ से डायरेक्ट आपको आंसर बताते हैं। तो कुछ एक मैंने एरर वहाँ पे पाए हैं। तो मतलब जो किताबें हैं, इसका मतलब क्या, वो जो किताबें हैं उसमें पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट आप रिलाई नहीं कर सकते कि उसमें करेक्ट इन्फॉर्मेशन है, उसमें बहुत ज़्यादा गलतियां हैं। जैसे कि मैंने जो मेरे 2015-16 की वीडियोस देख रहे होंगे उन्होंने देखा होगा कि मैंने काफ़ी पॉइंट आउट किया है, जैसे स्वर्ण की जो बुक है या कंपटीशन एस सीरीज़ की बुक है या फिर और भी जितनी बुक्स आती हैं कि उनमें कहीं ना कहीं गड़बड़ है, मतलब हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं देते हैं आंसर। ठीक है, टीचिंग एप्टीट्यूड में तो खासकर, कमीशन में खासकर, और यहाँ तक कि मैथमेटिक्स में भी, जनरल नॉलेज में भी यहाँ तक कि काफ़ी गलतियाँ होती है। ठीक है, तो तो इसमें आपको क्या करना है, खुद से अवेयर होना है। एक दो, जैसे कि मैं पहले भी कहता रहता हूँ, जैसे मैंने अपने telegram channel पे हर एक, जैसे ये 2019 का question paper है तो मैं क्या करूँगा, एक तो मैं खुद से आंसर प्रोवाइड करवाऊँ। यदि आपको कहीं भी मेरे क्वेश्चन के साथ, किसी क्वेश्चन के साथ भी कॉन्ट्रडिक्शन होती है, मान लो आपने कहीं कुछ और पढ़ा है, क्योंकि आप यदि बीएड की तैयारी कर रहे हो तो आप और भी रिसोर्सेज को फॉलो कर रहे होंगे। यदि आप जिन भी रिसोर्सेज को फॉलो कर रहे हो, यदि किसी भी क्वेश्चन के साथ आपको कॉन्ट्रडिक्शन होती है कि माँ कि मैंने तो इसका कुछ और आंसर पढ़ा है, तो आपने उस क्वेश्चन को ज़रूर ज़रूर से क्या करना है, एक बार इंटरनेट पर सर्च करना है, उसको वेरीफाई करना है। मान लीजिए हो सकता है कि मैंने मैंने गलत पढ़ाया हो। देखिए, मैं हमेशा आपको करेक्ट इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करता हूँ, और जैसे कि मैं कहता हूँ कि हंड्रेड परसेंट करेक्ट आपकी मशीन भी नहीं हो सकती, उसमें भी कुछ ना कुछ एरर रह जाते हैं। तो आपने क्या करना है, यदि मेरे कुछ एरर यहाँ पे रहते हैं, बाय द वे, वैसे मैं कोशिश करता हूँ कि कोई भी एरर ना रहे, तो यदि फिर भी कोई एरर रहते हैं और आपको मिलते हैं, आप कमेंट बॉक्स कमेंट कीजिए उन एरर्स को, मैं उनको पिन करता हूँ। और आप क्या करिए, रेगुलरली मेरे कमेंट सेक्शन को, हर वीडियो के कमेंट सेक्शन को चेक कर, करते रहिएगा। वहाँ पे यदि कोई आ, ऐसे कोई हमें क्वेश्चन मिलते हैं जिसका मैंने आपको गलती से कुछ और आंसर बता दिया है और किसी ने मेरे को मेंशन किया है कि इसका करेक्ट आंसर ये होगा, तो मैं इसको वेरीफाई करने के बाद उसके कमेंट को पिन कर दूंगा, तो आपने पिन पिन वाला सेक्शन भी जरूर चेक करना है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इस थर्ड पार्ट को, एक क्वेश्चन नंबर 81 के साथ शुरू करते हैं। ये क्या कर रहा है, ये क्या कह रहा है, arrange the following given in the meaningful sequence. Sequence में आपको एक ऑर्डर करना, सीक्वेंस में आपको इनको प्लेस करना है। तो क्या कह रहा है ये, poverty, population, death, unemployment, disease, इन सबको आपको एक आ, उसमें ऑर्डर में ये करना होगा। तो देखिए सबसे पहले क्या होगा, यदि पॉपुलेशन होगी, पॉपुलेशन पॉपुलेशन होगी तो क्या होगा, पॉपुलेशन की वजह से, पॉपुलेशन की वजह से पॉवर्टी होगी, ठीक है, सॉरी पॉपुलेशन की वजह से क्या होगा, अनएम्प्लॉयमेंट होगी। अगर जितनी ज़्यादा पॉपुलेशन होगी उतनी ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट होगी, जितनी ज़्यादा अनएम्प्लॉयमेंट होगी उतनी ज़्यादा पॉवर्टी होगी, और जितनी ज़्यादा पॉवर्टी होगी उतनी ज़्यादा क्या होगी, डिजीज़ होगी, और डिजीज़ जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा डेथ होगी। तो इस तरह से इनको, इनके बीच एक लिंक इस्टेब्लिश करने की कोशिश करनी थी। तो ये यहाँ क्या आएगा, two four one five four, two four one five four, two four two four, ये क्या कह रहा है, टू फोर टू फोर, एक minute, two four one five one five three, okay, two four one five three, okay. तो ऑप्शन सी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर है। तो ये बेसिकली एक लिंक था, तो ये मैं आपको लिंक समझा दिया कि किस तरह से यहाँ पे इसका उत्तर सही होगा। ठीक है, अब बात करते हैं, at some apples he sell forty percent of apples and still has four twenty apples originally he had. देखिए बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। क्या कह रहा है कि एक फल विक्रेता के पास कुछ सेब थे, वह चालीस प्रतिशत सेब बेचता है, अभी उसके पास चार सौ बीस सेब हैं, उसके पास कुल कितने सेब थे, आपको कुल सेब निकालने हैं। ठीक है, अब देखिए इसमें क्या हुआ, अब यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखने वाली बात है कि लेट करता हूँ सबसे पहले, लेट टोटल एप्पल कितने थे, total apple, let total apple is equal to x. ठीक है, अब क्या करता है वो चालीस प्रतिशत एक्स का, एक्स जो थे टोटल एप्पल, इसका फोर्टी परसेंट वो बेच लेता है। तो मतलब एक्स का जब वो फोर्टी परसेंट बेच लेता है तो अब उसके बाद बच कितने गए, देखिए फोर्टी परसेंट उसने बेच दिए, फोर्टी परसेंट उसने बेच दिए एक्स के। ठीक है, अब उसके बाद बचने, बचे कितने, सिक्सटी परसेंट उसके बाद बच गए। ठीक है, एक्स के, तो उसके बाद कितने बचे, एक्स के सिक्सटी परसेंट उसके पास से बच गए। देखो एक्स का फोर्टी परसेंट तो वो बेच गया, पर एक्स का सिक्सटी परसेंट उसके बच गए। ठीक है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि जो उसके सेब बच गए, तो बचे हुए सेब कितने हैं, चार सौ बीस एप्पल बच गए हैं। इसका मतलब जो एक्स का, एक्स का सिक्सटी परसेंट उसका बच गया। ठीक है, तो एक्स का सिक्सटी परसेंट किसके इक्वल होगा, फोर ट्वेंटी के इक्वल होगा। ठीक है, समझ पा रहे हो मेरी बात को? देखिए मैं क्या कह रहा हूँ, फिर से एक बार, एक बार इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये क्या कह रहा था कि टोटल एप्पल थे, मैंने क्या किया, लेट किया, let total apple is equal to x, total apple x थे, मुझे नहीं पता कितने हैं टोटल एप्पल, और उसने क्या किया, फोर्टी परसेंट एप्पल को सेल कर दिया। देखो फोर्टी परसेंट एप्पल किसने, किसके सेल किए उसने, एक्स का फोर्टी परसेंट उसने सेल कर दिया। ठीक है, ये उसने बेच दिए। ठीक है, तो इसने ये बेच दिए, तो और उसके बाद बचे कितने उसके पास, एक्स का एक्स का सिक्सटी परसेंट उसको उसके पास बच गए, तो एक्स का सिक्सटी परसेंट उसके पास बचा, ठीक है। तो जो एक्स का सिक्सटी परसेंट उसके पास बचा, वो बची हुई क्वांटिटी कितनी है, वो है फोर ट्वेंटी। बची हुई क्वांटिटी कितनी है, फोर ट्वेंटी। और ये का मतलब एक्स का सिक्सटी परसेंट कितना होगा, तो एक्स का का मतलब होता है मल्टीप्लाई, तो एक्स का सिक्सटी परसेंट कितना होगा, x multiplied by sixty divided by hundred, इस तरह से होगा। तो ये ये किसकी इक्वल आएगा, फोर ट्वेंटी की इक्वल आएगा। देखिए इस बात का पर्टिकुलरली ध्यान रखिएगा कि यहाँ पे एक्स का फोर्टी परसेंट वाला यूज नहीं मैंने किया। क्यों यूज नहीं किया, क्योंकि एक्स का फोर्टी परसेंट तो वो था जितने सेब उसने बेचे। यदि वो क्वेश्चन में लिखता कि he sell forty percent of apple which is which is मान लो फोर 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 ट्वेंटी, अगर वो इस तरह से लिखता, मतलब ये जो फोर ट्वेंटी होता है, यदि ये बेचे हुए एप्पल होते तो एक्स का forty percent is equal to four twenty, तो x multiplied by forty divide by hundred into four twenty, वो वाला आप यूज करते यदि वो बेचे हुए सेब देता। पर उसने क्या दिया है क्वेश्चन में, बच गए सेब दिया है, ये ध्यान रखना। उसने कितने बच गए, चार सौ बीस एप्पल उसके बच गए। तो बच गए के लिए तो चालीस परसेंट तो वो बेच गया, तो सिक्सटी परसेंट उसका बच गया होगा, तो एक्स का सिक्सटी परसेंट किसके इक्वल आएगा, फोर ट्वेंटी के। अच्छा, अब यहाँ पे काटने का काम करता हूँ, तो ये जीरो से जीरो कट गया, तो सिमिलरली क्या हो जाएगा, जो भी उधर चला जाएगा तो ये ये क्या निकल के आएगा मेरे पास पूरी इक्वेशन, तो x is equal to four twenty multiplied by ten divided by six, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, दो से मैं यदि इसको काटूं, दो तीन छः, दो पंजे दस, तो तीन से यदि मैं काटूं, तीन एकम तीन, एक चार बारह, तीन चौके बारह, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस गुणा पाँच कितने हो गए, एक्स, एक सौ चालीस गुणा पाँच कितने हो गए आपके, सात सौ, सेवन हंड्रेड। तो टोटल टोटल कितने सेब है उसके पास, सेवन हंड्रेड एप्पल्स हैं उसके पास टोटल। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। आई होप आपको समझ आ गया होगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर कौन सा है, अब देखिए टाइम एंड वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन है। टाइम एंड वर्क से रिलेटेड क्वेश्चन मैंने 2021 में भी आपको करवाए हैं, 2020 में भी करवाए हैं आपको, तो उसके बेटर कॉन्सेप्ट्स वहाँ पे भी आपको समझ आ जाएंगे। और टाइम एंड वर्क से रिलेटेड मैंने कुछ एक वीडियो अपने चैनल पे अभी भी अपलोड कर रखी है, तो आप देख सकते हो टाइम एंड वर्क की, जो आप वहाँ से आपको क्या हो जाएगा, एक और ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग इनकी मिल जाएगी। Alone will finish in work in how many hour. देखिए टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है, बहुत ही आसान सा सवाल है ये। अब इसको हम कैसे करेंगे, देखिए ये क्या कह रहा है कि ए किसी काम को करता है चार घंटे में, ठीक है, और फिर क्या कह रहा है कि बी और सी दोनों मिलकर के उसको काम को कितने में करते हैं, उसी काम को मिलकर के वो करते हैं तीन घंटे में। और ए और सी उसी काम को मिलकर के कितने में करते हैं, A and C together finish work in two hour, दोनों मिलकर के कितने घंटे में करते हैं, तीन घंटे में करते हैं, ठीक है। अब अब हमें सबसे पहले क्या करना होता है, जिसने मेरी 2020 की और 21 की वीडियोस देखी हैं उनको पता होगा कि इस तरह के क्वेश्चन को किस तरह से करते हैं। और टाइम एंड वर्क की मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे भी वीडियोस जो है वहाँ पे डाल रखी है, वहाँ से भी आप देख सकते हो। तो वहाँ पे मैंने एक ट्रिक बताई है इनको सॉल्व करने की। वो ट्रिक क्या है, सबसे पहले लिखिए आप कि भाई कितने कौन कितने घंटे में किसी काम को कितने घंटे में करता है, ठीक है। तो यहाँ पे ए करता है चार घंटे में, बी और सी मिलकर करते हैं तीन घंटे में, ए और सी मिलकर के करते हैं दो घंटे में। अब मैं क्या करूंगा, चार तीन और दो का एलसीएम ले लूंगा, लघुत्तम समापवर्तक ले लूंगा। तो चार तीन और दो का एलसीएम आता है बारह, ठीक है, जिनको ये एलसीएम निकालना नहीं आता है ना, वो क्या कर सकते हैं, मेरी प्रीवियस वीडियोस में देख सकते हैं, जो टाइम एंड वर्क से रिलेटेड मैंने यूट्यूब चैनल पर डाली है, वहाँ मैंने एलसीएम निकालना आपको सिखाया हुआ है। चार, तीन और दो का एलसीएम कितना आएगा हमारा, बारह इसका एलसीएम आ जाएगा। तो ये बारह क्या है, बारह वो टोटल काम है। मान लीजिए उनको बारह कुर्सियाँ बनानी है, ठीक है, तो ये बारह कुर्सियाँ जो बन-, बननी है, तो इन बारह कुर्सियों को बनाने में एक ए कितना समय लेता है, चार घंटे, बी और सी कितना समय लेता है, तीन घंटे, ए और सी कितना समय लेता है, दो घंटे, इन बारह कुर्सियों को बनाने में, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इस बारह को भाग करूंगा चार से। तो जब मैं बारह को चार से भाग करूंगा तो तीन आ जाएगा, तीन से भाग करूंगा तो चार आ जाएगा, दो से भाग करूंगा तो छः आ जाएगा। अब आप पूछेंगे ये तीन चार छः ये क्या लिखा है आपने यहाँ पे, तो ये मैंने लिखा है कि ए को, ठीक है, ए को तो जो ए एक घंटे में, देखिए बारह कुर्सियां बनानी थी ए को, ठीक है, तो एक घंटे में कितनी कुर्सी बनाता है ए, एक घंटे में बनाता है तीन कुर्सियां। बी और सी दोनों मिलकर के एक घंटे में कितनी कुर्सियां बनाते हैं, दोनों मिलकर के बनाते हैं चार कुर्सियां। और ए और सी दोनों मिलकर के एक घंटे में कितनी कुर्सी बनाते हैं, छह कुर्सियां, ठीक है। और बनानी कितनी है उन्हें, बारह कुर्सियां बनानी है टोटल, ठीक है। अब मैं यहाँ देखो क्या लिख रहा हूँ, A plus C, A plus C C's work of one hour, one hour, एक घंटे का काम कितना है उनका, देखिए ए प्लस सी एक घंटे में कितनी कुर्सियां बनाते हैं, छह कुर्सियां, ठीक है। ए प्लस सी मिलकर के एक घंटे का वर्क बोल रहा हूं मैं यहाँ पे, ऑफ वन आवर वर्क, ये देखो वन आवर वर्क लिखा है मैंने यहाँ पे। तो ए प्लस सी का एक घंटे का काम कितना है, वो छह कुर्सियां बनाते हैं एक घंटे में। अच्छा, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि ए, ए, ए कितना बनाता है एक घंटे में, तीन कुर्सियां, तो ये ए का जो ए की जगह मैं यहाँ तीन पुट कर सकता हूँ, बिल्कुल कर सकता हूँ, क्योंकि ए प्लस सी क्या है, जितनी ए एक घंटे में कुर्सी बनाता है प्लस जितनी सी एक घंटे में कुर्सी बनाता है, उनका सम है छः। तो ए तो मुझे पता है अभी अभी कि ए तो एक घंटे में तीन कुर्सी बनाता है, तो ए की जगह मैं यहाँ पे तीन पुट कर लेता हूँ, तो तीन प्लस सी बराबर है छः, तो सी क्या आ जाएगा यहाँ पे छः, सी आ जाएगा तीन। तो मतलब सी, सी जो है, सी, सी वाला व्यक्ति है वो एक घंटे में कितनी कुर्सी बनाता है, तीन। ए वाला भी कितनी बनाता है एक घंटे में, तीन कुर्सियां, ठीक है। अब आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है बी वाला। तो देखिए मैं जरा जूम आउट कर रहा हूँ, तो अब देखिए यहाँ पे सेकंड वाली इक्वेशन, इस वाली इक्वेशन को यदि आप देखेंगे तो बी प्लस सी दोनों मिलकर के एक घंटे में कितनी कुर्सी बनाते हैं, चार। अब बी एक घंटे में कितनी, कितनी कुर्सी बना, सॉरी सी एक घंटे में कितनी कुर्सी बनाता है, अभी अभी आपने निकाला कि सी एक घंटे में तीन कुर्सी बनाता है, ठीक है। तो यहाँ सी की जगह मैं तीन पुट कर दूंगा तो बी प्लस तीन इज इक्वल टू चार, तो बी कितना निकल के आ जाएगा, एक निकल के आ जाएगा। मतलब बी एक घंटे में एक कुर्सी बनाता है, कितनी बनाता है, एक घंटे में एक कुर्सी। अच्छा अब मुझे बताइए आप, टोटल कुर्सियां हैं हमारे पास बारह, ठीक है, बी एक घंटे में एक कुर्सी बना रहा है तो बारह कुर्सी को बनाने में कितने घंटे लगेंगे, ऑब्वियस सी बात है बारह घंटे लगेंगे, ठीक है। कितने घंटे लगेंगे, कितने घंटे लगेंगे, बारह घंटे लगेंगे। तो बी को कितने समय लगेगा, बारह बटा एक कर सकते हो आप, बारह एकम बारह, तो ट्वेल्व आवर्स लगेंगे यहाँ पे, ट्वेल्व आवर्स। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा, ट्वेल्व आवर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और चलते हैं क्वेश्चन नंबर 86 की ओर। अब हम देखेंगे यार क्वेश्चन नंबर 86 आपसे क्या पूछ रहा है। ओके, तो मैं थोड़ा सा इसको जूम आउट कर लेता हूँ ताकि आप क्लियरली इसको विजिबल, आपको ये क्लियरली विजिबल हो पाए। ओके, तो क्वेश्चन नंबर 86 है, which day was the which day was the week of November 8 2018। ये पूछ रहा है कि 8 नवंबर 2018 को कौन सा दिन था। देखिए दोस्तों ये किससे रिलेटेड प्रॉब्लम है, ये ये कैलेंडर प्रॉब्लम है, ठीक है। कैलेंडर प्रॉब्लम में भी एक स्पेसिफिक टाइप है ये, किस तरह से, when day is not given. अब देखिए यहाँ पे आपको कोई रेफरेंस डे नहीं दिया है कि भाई अगर, अगर, अगर ये क्वेश्चन इस तरह से पूछता कि एक नवंबर एक जनवरी 2018 को मंगलवार था तो 8 नवंबर 2018 को क्या वार होगा, तो ये क्वेश्चन किसी दूसरे तरह से सॉल्व होता, ठीक है। पर यहाँ पे इसने रेफरेंस वाला कोई नहीं दिया, यहाँ पे रेफरेंस नहीं दिया इसने। तो जब रेफरेंस गिवन ना हो तो उस तरह के क्वेश्चन को हम किस तरह से करते हैं, तो इसकी एक ट्रिक है दोस्तों। क्या ट्रिक है, जिसने 2020 और 21 की वीडियोस देखी होंगी उनको ये पता होगा। ट्रिक क्या है, x plus y plus code plus day, x plus y plus code plus day. इसको, इसको आप याद करके रख दीजिएगा, ठीक है। अब इसमें x क्या है, ये y क्या है, कोड क्या है, डे क्या है। अब इसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। तो वर्ष पहले देखिए आप कौन सा वर्ष आपको गिवन है, 2018 का वर्ष गिवन है। तो ये x क्या है यहाँ पे, इस जो गिवन ईयर है उसमें से आपको एक साल माइनस करना है सबसे पहले तो, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप क्या है, गिवन ईयर में से एक साल माइनस करना है। तो एक साल जब मैं माइनस करूंगा तो मैं पहुंच जाऊंगा 2017 में। तो जब मैं 2017 में पहुंच गया तो इस साल के जो लास्ट के दो डिजिट हैं, लास्ट के जो दो डिजिट हैं वो क्या है, 17। तो ये x क्या है मेरा, x है मेरा 17, लगा आपको पता। तो ये x कैसे निकलता है, जो आपको गिवन ईयर है उससे आपने एक, एक ईयर को माइनस करना है और माइनस करने के बाद जो लास्ट के जो दो डिजिट होंगे वो आपके x होंगे। अब बात करते हैं y की, ये y क्या है, अच्छा तो अभी y जो ये x आया, y what is y basically, y is x by four. X by four करके जो आपको भागफल मिलेगा, ठीक है, भागफल मिलेगा वो, वो क्या होगा आपका, y होगा। जैसे कि यहाँ पे मैं एग्जाम्पल लेता हूँ, जैसे 17 है, इसको आपने डिवाइड करना है 4 से, तो 17 डिवाइडेड, सॉरी 17 को किससे डिवाइड करना है आपने, आ, एक वेट अ मिनट, मैं इसको थोड़ा आपको क्लेरिफाई कर देता हूँ। तो 17 को आपने डिवाइड करना है 4 से, जब मैं इसको 4 से डिवाइड करूंगा तो 4 फोर ज़ार सिक्सटीन और एक आपको बच गया। तो यहाँ पे, यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो आपको ये डिवाइड करके जो यहाँ आपको आता है इसको कहते हैं हम भागफल, ठीक है। ये भागफल जो आया ये आपका क्या होता है, ये होता है आपका y। तो what is y basically, y is, y is, what is y, y क्या है, x को आपने 4 से भाग करना है और जो आपको भाग करके जो रिजल्ट मिलेगा, देखिए मैं यहाँ पे रिमाइंडर की बात नहीं कर रहा हूँ, यानी शेषफल की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे भागफल की बात कर रहा हूँ। जैसे कि ये 4 है तो ये y क्या होगा, ये 4, यहाँ पे क्या है, ये हमारे केस में ये 4 है, तो y क्या होगा यहाँ पे 4। अब बात करते हैं कोड की, ठीक है। अब यदि मैं कोड की बात करूं तो हर एक सेंचुरी को एक कोड, एक कोड अलॉटेड है। एक कोड अलॉटेड है, इसका क्या मतलब हुआ कि 2001 से लेकर, ठीक है, 2001 से लेकर 2100 तक एक कोड है, ठीक है।
एक कोड है वो है ज़ीरो, ठीक है। वैसे ही सिमिलरली एक कोड अलॉटेड है 1901 से लेकर 2000 तक, ठीक है। और सिमिलरली से एक, एक कोड अलॉटेड है आपको 2100 से लेकर इक्कीस सौ, सॉरी, इक्कीस सौ एक से लेकर 2200 तक, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पीछे 1801 से लेकर के 1900 तक आपको एक कोड अलॉटेड है। तो हर एक, मतलब हर एक सेंचुरी ईयर को आपके क्या है, एक कोड अलॉटेड है। तो 1901 से लेकर 2000 तक एक है कोड, और यहाँ से 1801 से लेकर 1900 तक तीन है कोड। उस सेंचुरी ईयर का कोड क्या है, तीन। सिमिलरली यहाँ पे क्या कोड हो जाएगा, एक। और यदि मैं 2201 से लेकर 2300 तक की बात करूँ तो वहाँ क्या कोड हो जाएगा, तीन, ठीक है। तो ये आपको पता लग गया कि किस सेंचुरी ईयर को क्या कोड मिला हुआ है। तो यहाँ पे मेरे को क्योंकि बात 2018 की की है, तो जो 2018 वाली सेंचुरी ईयर है ये 2100 से, अ, 2001 से लेकर 2100 वाली सेंचुरी ईयर में आता है। तो यहाँ के, यहाँ पे आपको कोड क्या अलॉटेड है, जीरो। तो यहाँ पे कोड की जगह क्या आएगा, जीरो आ जाएगा। अब बात करते हैं डेज की। अब ये डेज क्या है बेसिकली, ये, ये डेज हैं ऑड डेज। अब ये ऑड डेज क्या होते हैं, अब देखिए ये ऑड डेज का कॉन्सेप्ट है, ये थोड़ा सा, थोड़ा सा आपको समझना होगा, ठीक है। ये ऑड डेज क्या होते हैं, जैसे देखिए एक, एक महीने में कितने दिन होते हैं, एक महीने में होते हैं, अ, कोई महीना तीस का होता है, कोई इकतीस का महीना होता है। तो मैं सबसे पहले बात करता हूँ जो तीस का महीना होता है या फिर जो थर्टी, थर्टी वन का महीना होता है। देखिए दोस्तों होता क्या है, एक से लेकर सात तक क्या होता है हमारे को, जैसे एक तारीख को, एक तारीख को यदि मंडे है तो सात तारीख को क्या आएगा, संडे। आठ तारीख को क्या करता है वो मंथ रिपीट करने लगता है। तो एक मंथ, ए सॉरी मंथ बोल दिया था मैंने, एक जो वीक है वो रिपीट करने लगता है। तो एक वीक कितने, कितने दिनों बाद रिपीट करता है, सात दिनों बाद। मतलब सात दिनों बाद फिर से ज-, अ, सोमवार आएगा, फिर मंगलवार, बुधवार, वीरवार। तो सात दिनों बाद क्या होगा, जो वो वीक है वो रिपीट हो जाएगा। मतलब यदि एक तारीख को सोमवार था तो अगला सोमवार कब आएगा, एक प्लस सात, आठ तारीख को, ठीक है, ठीक है, इस तरह से। तो मतलब ये जो अब, अ, तो अब हमें देखना क्या होता है, और डे हम कैसे फाइंड करते हैं कि मान लीजिए एक महीने में इकतीस दिन है, तो अब मुझे अगर कोई पूछे कि इस इकतीस दिनों में कितने ऑड डे है, इस महीने में कितने ऑड, तो मैं क्या करूंगा, सिंपली इसको सात से डिवाइड कर दूंगा। क्या करूंगा, सात से डिवाइड, तो लो कर, कर दीजिए, सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो यहाँ पे आपको तीन शेष बच गए। तो जो ये शेषफल बचा, ठीक है, जो ये शेषफल बचा ये आपके ऑड डेज होते हैं, ये होते हैं ऑड डेज, जो शेषफल बचता है। अब ये शेषफल क्यों बचा, देखिए सात का एक मंथ होगा, एक हफ्ता है सात का, सात प्लस सात चौदह, सात प्लस सात, सात प्लस चौदह प्लस सात इक्कीस, इक्कीस प्लस सात अट्ठाईस। तो यहाँ तक क्या है, जो वीक के डेज हैं वो अपने आप को रिपीट कर रहे हैं अपने आप को। पर अट्ठाईस के बाद उनतीस, तीस, इकतीस, ये तीन दिन है, यहाँ पे जो एक मंथ, एक जो वीक है वो पूरी तरह से अपने आप को रिपीट नहीं कर पा रहा है। तो इसीलिए मैं क्या बोलता हूँ, जो, जो, जो उस मंथ में जो, अ, आपके डेज लास्ट वाले बच गए वो आपके होते हैं ऑड डेज। तो यहाँ पे कितने ऑड डेज है हमारे पास, थ्री ऑड डेज है। तो अब हमें क्या करना है, ऑड डेज कैलकुलेट करना है इस ईयर के दो हज़ार अठारह के ऑड डेज कैलकुलेट करने हैं। कहाँ तक कैलकुलेट करने हैं, जैसे ये क्वेश्चन ने पूछा है आठ नवंबर दो हज़ार अठारह, तो आठ नवंबर तक, ठीक है, दो हज़ार अठारह साल जो दो हज़ार अठारह का साल है उसमें हमने आठ नवंबर तक सारे के सारे ऑड डेज कैलकुलेट करने हैं। तो अब कैसे कैलकुलेट करेंगे, तो मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, यहाँ मैं लिख रहा हूँ जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, June, July July, okay, August, September, okay, September, October, और यहाँ पे तो इसको मिटा देता हूँ, October and this is November, <clears throat> okay, this is November. अब देखिए यहाँ पे मैं करूँगा क्या, हर एक मंथ में जितने जितने इनमें ऑड डेज होते हैं वो भरता जाऊंगा। अब देखिए यहाँ पे अभी अभी हमने क्या देखा, जनवरी में देखिए सबसे पहले आपको देखना, सबसे पहले देखिए जनवरी में कितने दिन होते हैं, इकतीस दिन। जब आप इकतीस को सात से भाग करोगे तो सात चौके हो जाएंगे अट्ठाईस, अट्ठाईस और तीन हो जाएंगे इकतीस, तो यहाँ पे तीन शेषफल बचेंगे। तो कितने ऑड डेज है इसके पास, थ्री ऑड डेज है, तो थ्री आप यहाँ लिख लीजिए। सिमिलरली फरवरी में कितने ऑड डेज होंगे, अब देखिए जब आप फरवरी का कैलकुलेट करने जाओगे तो वहाँ आपको ध्यान क्या रखना है कि कहीं वो जो ईयर है वो कहीं लीप ईयर तो नहीं है। लीप ईयर का मतलब क्या होता है कि फेब में कितने दिन हो जाते हैं, ट्वेंटी नाइन डेज हो जाते हैं, तो उस समय आपको ट्वेंटी नाइन को सेवन से डिवाइड करना है, ठीक है, ना कि ट्वेंटी एट को। अब देखिए दो हज़ार अठारह क्या है, दो हज़ार अठारह क्या है, क्या है लीप ईयर है। इसको कैसे चेक करते हैं, आप इसको चार से भाग करिए, यदि ये चार से कंप्लीटली डिवाइड होता है तो ये लीप ईयर है। तो यदि आप इसको चार से भाग करने जाओगे तो ये कंप्लीटली डिवाइड नहीं होगा, ठीक है, आप करके देख सकते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये लीप ईयर नहीं है, लीप ईयर नहीं है तो इसका मतलब क्या हुआ, फरवरी में कितने दिन होंगे, अट्ठाईस दिन होंगे। अच्छा, तो अब इस अट्ठाईस को फरवरी वाले को मेरे को कितने से भाग करना है, सात से भाग करना है। जब मैं इसको सात से भाग करूंगा तो सात चौके अट्ठाईस हो जाएंगे, शेषफल जीरो मिलेगा। तो कितने और डेज आए इसमें फरवरी में, जीरो। अब देखिए मार्च में कितने दिन होते हैं, मार्च होता है इकतीस का। अभी हमने अभी अभी हमने जनवरी वाले के लिए देखा कि जनवरी वाला भी इकतीस का था, तो इसलिए उसमें कितने दिन आते हैं, थ्री ऑड डेज आते हैं। तो अप्रैल वाला तीस का होता है, तो तीस के लिए जब तीस के तीस के साथ आप सात को करोगे तो सात चौके अट्ठाईस हो जाएगा और दो शेषफल बच जाएगा, अट्ठाईस दो तीस। तो यहाँ पे जो तीस वाला महीना होगा उसमें दो ऑड डेज होंगे, इकतीस वाले में तीन ऑड डेज होंगे। और फरवरी वाला यदि लीप ईयर होगा तो उसमें एक ऑड डे होगा, यदि लीप ईयर नहीं होगा तो उसमें जीरो ऑड डे होंगे। तो ठीक है, तो इस तरह से ऑड डेज हम कैलकुलेट करते हैं। तो अब बात करते हैं अप्रैल की। अप्रैल में अप्रैल तीस का होता है तो अप्रैल में दो ऑड डेज होंगे, मई मई में तीन ऑड डे होंगे, जून में जून में आपके दो ऑड डेज होंगे, और जुलाई अगस्त दोनों इकतीस इकतीस के होते हैं तो इनमें तीन और अगस्त में भी तीन। सितंबर में सितंबर तीस का होता है तो दो ऑड डेज, अक्टूबर इकतीस का होता है तो तीन ऑड डेज। अब देखिए नवंबर की बात कर रहा है, अभी अभी नवंबर में आपको कहाँ तक जाना है, जहां तक वो डेट देता है। क्वेश्चन में कहाँ तक डेट दे रहा है, आठ नवंबर तक डेट दे रहा है, ठीक है। अब मेरे को क्या करना है, अब नवंबर को मेरे को पूरा पूरा सात से भाग करने नहीं बैठना है, कहाँ तक भाग करना है, जहां तक वो डेट देता है। जैसे यहाँ पे आठ दिया है तो आठ को मैं सात से भाग कर दूंगा, तो ये ये देखिए, तो सात जब मैं इसको आठ को सात से भाग करता हूँ तो यहाँ पे क्या आएगा, सेवन वन वन सेवन, एक आपके पास शेषफल बच गया। तो यहाँ पे मैं नवंबर वाले में कितना लिख रहा हूँ, एक लिख रहा हूँ ऑड डेज में, ठीक है। अब ऐसा हो सकता है वो यदि वो दो नवंबर तक ही पूछे, अब आप दो को सात से भाग करोगे तो ये तो भाग नहीं होगा, तो उस केस में यदि सात से छोटी कोई क्वांटिटी है तो वो सीधा सीधा शेषफल आपके सीधा सीधा ऑड डेज ही आते हैं वो। जैसे कि यहाँ पे वो छः नवंबर पूछता तो मैं नवंबर छः नवंबर पूछता वो तो ऑड डेज में क्या भरता, मैं सीधा सीधा छः भर देता। क्यों? क्योंकि सात से भाग नहीं होता। तो जो क्वांटिटी सात से भाग नहीं होगी वो सीधा सीधा आप क्या लिख दोगे, ऑड डेज में लिख लोगे। तो यहाँ पे अभी फिलहाल के लिए हमारे पास नवंबर में कितने ऑड डेज आए, एक।
अब मैं क्या कर रहा हूँ, इन सभी के सभी ऑड डेज को एडअप कर रहा हूँ। देखिए कैसे एडअप एडअप करूँगा, तो यहाँ पे तीन प्लस तीन प्लस दो, ये यहाँ देखिए मैं सीधा यहाँ यहीं कर लेता हूँ, तीन तीन और तीन छः, छः और तीन नौ, नौ और दो ग्यारह, ग्यारह और दो तेरह, तेरह और तीन सोलह, सोलह और तीन उन्नीस, ठीक है, उन्नीस और दो इक्कीस, इक्कीस और एक बाईस, बाईस और तीन पच्चीस। तो कितने ऑड डे आए मेरे पास टोटल, पच्चीस ऑड डेज आए, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं क्या करूँगा, तो डेज में मैं लिख लूँ क्या, ठीक है। तो अब मैं क्या करता हूँ, जो ये मेरे को टोटल ऑड डेज आए ना, तो ऑड डेज कितने आए मेरे पास, ऑड डे, ऑड डे आए मेरे पास पच्चीस ऑड डेज आए, ठीक है। अब इन पच्चीस ऑड डेज को मैं क्या कर रहा हूँ, इन पच्चीस ऑड डेज को, ठीक है, अब क्या करता हूँ, इन पच्चीस ऑड डेज को मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ। तो डेज कितने आए मेरे पास, ट्वेंटी फाइव। अब देखिए दो तरीके हैं, या तो आप अब देखिए जो मेरी आ, आ, आने वाली वीडियोस हैं, तो यहाँ पे मैं इस डाउट को रहने नहीं देता हूँ। तो जैसे ऑड डेज आए तो ऑड डेज, तो ऑड डेज अभी मेरे पास ट्वेंटी फाइव मिले। तो ये ध्यान रखना, जब भी आप ऑड डे वाला जो कॉलम भरोगे तो उसमें हमेशा ही जो डेज होंगे वो सात से कम होंगे। तो अभी आप बोलोगे कि सात से कम कैसे हो सकते हैं, हमारे तो यहाँ ट्वेंटी फाइव आ रहे हैं। तो अब क्या करो, इस ट्वेंटी फाइव को फर्दर आप सात से डिवाइड करो। तो यहाँ पे जो ऑड डेज है ना, ये डेज, ये प्योर प्योर ऑड डेज है। अब लगा आपको पता है ये प्योर ऑड डे क्या होता है, यदि ऑड डेज जो आपने कैलकुलेट किए ये सात से बड़े हों तो क्या करना होता है उस केस में, इनको फर्दर सात से डिवाइड करना होता है, तो उनको प्योर ऑड डेज बोलते हैं। तो देखिए अब इस केस में मैं सात से इसको डिवाइड करता हूँ तो सात सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और चार आपके पास शेषफल बच गया। तो डेज में अब आप क्या लिखोगे, यहाँ पे फोर लिखोगे, क्या लिखोगे, फोर। तो ये आपके पास फोर, फोर डेज आ गए, यहाँ पे डेज की जगह आपके पास फोर आ गया। अब क्या करोगे, आप इन सभी को सम अप कर दोगे तो चार चार आठ हो गए, और सत्रह और आठ कितने हो जाते हैं हमारे पास, सत्रह, सत्रह और आठ कितने आते हैं, आठ आठ सात पंद्रह, पाँच दो पच्चीस हो जाते हैं, ठीक है। तो अब टोटल कितना सम आया, इन सब चीज़ों का सम करके मेरे पास ट्वेंटी फाइव आ रहा है, ठीक है। अब इस ट्वेंटी फाइव को क्या करता हूँ, अब फिर क्या करना है, इस ट्वेंटी फाइव को फर्दर डिवाइड करना है किस किससे, सात से, ठीक है। किससे डिवाइड करना है इसको, फर्दर सात से डिवाइड करना है। देखिए यहाँ पे क्या कर रहा हूँ मैं, ट्वेंटी फाइव को फर्दर कर रहा हूँ सात से डिवाइड, ठीक है। तो जब मैं सात से डिवाइड करूंगा तो सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन और चार आपके पास बच गया शेषफल, पच्चीस आ गया फिर से। ओके, समझ पा रहे हो, आई होप दोस्तों आपको समझ आ रहा होगा जो भी मैं यहाँ पे आपको समझाना चाह रहा हूँ। अब आप क्या हो, अब आप आंसर के पास बिल्कुल पहुंच चुके हो। अभी उत्तर क्या आया, टोटल, यानी कि टोटल सम करके आपका 25 आ रहा था और 25 को फर्दर आपको सात से डिवाइड करना है तो आपके पास आंसर आएगा चार, ठीक है। ये चार क्या है, शेषफल है ये चार। अच्छा ये चार उत्तर है ये आपका। अभी आप बोलोगे ये किस तरह का उत्तर है, अब मैं बोल रहा हूँ कि जो हर एक जो आपको डे होता है उसके लिए एक नंबर असाइन होता है। डे मतलब संडे, मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे। तो जो मंडे है उसको नंबर असाइन है वन, क्या नंबर असाइन है उसे, वन। ट्यूसडे को, ट्यूसडे को टू, वेडनेसडे को थ्री, थर्सडे को फोर, फ्राइडे को फाइव, सैटरडे को मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, सैटरडे को सिक्स और संडे को आपका, संडे को क्या अलॉटेड है, संडे को जीरो अलॉटेड है, संडे को जीरो। तो यह ये, ये संडे वाला आपको ध्यान रखना जरूरी है। तो संडे को क्या नंबर अलॉटेड है, जीरो नंबर अलॉटेड है। तो यहाँ पे आपके पास चार, अभी अभी उत्तर क्या आया आपका, अभी आपको उत्तर आया चार। तो यहाँ पे आप देखो चार नंबर पे क्या है, थर्सडे है। तो उस तारीख को क्या वार होगा, थर्सडे होगा। उस, उस, उस दिन क्या होगा, उस दिन क्या होगा, थर्सडे होगा। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका सही करेक्ट आंसर है। आई होप दोस्तों आपको समझ आ रहा होगा जो मैं, जो भी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। यदि आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप रिपीट कीजिए, इस वीडियो को रिपीट करके देखिए और इनके नोट्स बनाइए। जो जो शब्द मैं मुंह से बोलता हूँ, आप जैसे मैं बोल रहा हूँ कि स्टेप वन ये है, तो आप लिखिए उसको step one this, step two this, step three this. तो इस तरह से आप एक प्रॉपर अपने पास नोट नोट बना के रख सकते हैं। अभी आप देखोगे बहुत बार कि ये क्वेश्चन बहुत तरह से रिपीट, कैलेंडर प्रॉब्लम बहुत रिपीट करता है वो, तो कैलेंडर की आपको अच्छी खासी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है। एक एक दो दो क्वेश्चन आपको हर साल देखने को मिलेंगे, हर पेपर में ऐसे रिलेटेड देखने को मिलेंगे आपको। तो आइए अब दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। अब क्वेश्चन नंबर 87 की ओर बढ़ते हैं। बहुत ही आसान सा सवाल है। क्वेश्चन नंबर 87 क्या कह रहा है, Umesh is taller than Satish, Suresh is smaller than Neeraj in length but taller than Umesh, who is tallest tallest upon them. देखिए आपको क्या करना है, ये इनइक्वालिटीज से ग्रेटर देन और लेस देन से रिलेटेड क्वेश्चन है। ये भी इस तरह से भी क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। देखिए क्या पूछा है, Umesh is taller than Satish. तो देखिए Umesh is taller than Satish मतलब Umesh is greater than Satish, लिख लिया मैंने यहाँ पे, Umesh is greater than Satish. Greater than का मतलब यहाँ पे टॉलर देन है, ठीक है। उमेश क्या है, बड़ा है किससे, सतीश से। Suresh is smaller than Neeraj, Suresh Suresh क्या है, स्मॉलर है नीरज से, इसका मतलब नीरज है बड़ा किससे, सुरेश से। तो एस यू लिख रहा हूँ। देखिए यहाँ पे सतीश और सुरेश दोनों एस एस से शुरू होते हैं, तो इसलिए मैं ताकि हम कंफ्यूज ना हो तो मैंने क्या लिखा है, सतीश को लिख लेता हूँ एस ए टी सतीश लिखा है मैंने, और सुरेश को एस यू आर लिखा है सुरेश को, ठीक है। Suresh is smaller than Neeraj, इसका मतलब नीरज इज ग्रेटर देन किससे, सुरेश से। अब क्या कह रहा है, in length but taller than Umesh. देखिए Suresh is smaller than Neeraj, Suresh Neeraj से तो छोटा है बट टॉलर देन उमेश, पर जो सुरेश है ये बड़ा है किससे, उमेश से। उमेश से तो क्या है ये बड़ा। Who is the tallest upon them, आपको फाइंड करना है कि सबसे बड़ा सबसे लंबा यहाँ पे कौन है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एक ऑर्डर बनाने की कोशिश करते हैं, इन सभी तीनों इनइक्वालिटी को एक ही इनइक्वालिटी में फिट करने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले देखिए आप अगर इस सेकंड वाले को आप देखोगे तो Neeraj is greater than greater than Suresh, तो यहाँ लिख लेता हूँ Neeraj is greater than Suresh, S U R Suresh. अब अब आप देखोगे Suresh is greater than Umesh, तो Suresh is greater than Umesh. और यहाँ पे आप देखो फर्स्ट वाले में Umesh is greater than Satish, तो Umesh is greater than Satish, Satish, ठीक है। तो ये आप क्या कर, ये हमने क्या कर दिया, इन तीनों इनइक्वालिटीज को एक ही इनइक्वालिटी में फिट करके रख दिया है हमने इनको, ठीक है। तो यहाँ पे यहाँ पे क्या है, ये ये यहाँ पे आपका नीरज है, ये सुरेश है, ये उमेश है, ये सतीश है। अब अब क्वेश्चन क्या पूछता है, who is tallest upon them, सबसे लंबा कौन है, हु इज सबसे लंबा। तो यहाँ सीधा सीधा नीरज यहाँ पे आपको दिख रहा है, एन नीरज सबसे लंबा है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट उत्तर हो जाएगा। तो इस तरह से क्या करना होता है आपको, ये इनइक्वालिटी वाले क्वेश्चन आप इस तरह से इनको ईजिली सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब बात करते हैं एटी एट की। देखिए यही क्वेश्चन दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन बिल्कुल रिपीट हुआ है, तो ऐसा नहीं है मैथ के क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, मैथ के डायरेक्ट क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं, वैसे जनरल नॉलेज के डायरेक्ट क्वेश्चन रिपीट हो जाते हैं। देखिए डी ई एफ, दूसरे में क्या लिखता है, D E F two, D E F E two F two, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है, सबसे पहले तो क्या है, सबसे पहले तो तीनों की तीनों टर्म जो है वो एम पी टी है, इसमें कुछ ऐड नहीं किया इन्होंने। तो अगली बार क्या ऐड करते हैं, ये सबसे लास्ट वाली टर्म को मॉडिफाई करते हैं। सबसे लास्ट वाली टर्म में क्या लिखते हैं, ये सबसे लास्ट वाली टर्म में ये टू लिखते हैं। उसके बाद क्या करते हैं, उससे पिछले वाली टर्म को मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। पिछले वाली टर्म क्या है, पिछले वाली टर्म है ई, तो उसमें भी क्या लिखते हैं अब ये टू, तो एफ में भी टू, ई में भी टू। अब देखिए इससे अगला क्या होगा, क्योंकि लास्ट वाली टर्म में टू इन्होंने रिपीट किया, उसे उसके नेक्स्ट स्टेप में इन्होंने उससे पिछले वाली में टू रिपीट किया, तो इससे अगले वाले में क्या करना पड़ेगा, फर्स्ट वाले के पास भी टू आ जाएगा, तो D two E two F two, ये ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो उस अगले वाले में देखिए इन्होंने क्या किया है, अब एक नंबर और इंक्रीज कर दिया लास्ट वाले में, जो जो कि होना भी चाहिए था, ठीक है। तो यहाँ पे सही ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो यही क्वेश्चन बिल्कुल डिटो रिपीट हुआ है दो हज़ार इक्कीस के इक्कीस में रिपीट हुआ है ये। अच्छा, अब मैं बात करता हूँ क्वेश्चन नंबर 89 की। 89 क्वेश्चन क्या कह रहा है, in the code language three five seven nine six is written as four four eight eight seven, find the code for four six. अब देखिए कोड कोडिंग और डिकोडिंग के बहुत ही आसान से सवाल होते हैं, बस आपको थोड़ा कॉमन सेंस यहाँ पे जिंदा रखने की कोशिश करना है जब ये सवाल करना है, बस थोड़ा दिमाग को ओपन रखने की कोशिश करना है। तो ये क्या बोल रहा है, three five three five seven nine six, ठीक है। इसको आप किस तरह से लिखते हो, इस तरह four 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 eight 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 seven, इसका कोड ये है। अब देखिए ये कोड कैसे बन सकता है, इसके बारे में थोड़ा सोचिए। यदि आप थ्री में प्लस वन ऐड कर दो तो फोर आएगा, यदि आप फाइव से माइनस वन ऐड माइनस वन कर दो तो फोर आएगा, वैसे यदि, यदि आप सेवन में प्लस वन ऐड कर दो तो एट आएगा, नाइन से माइनस वन कर दो तो एट आएगा, तो सिक्स में यदि प्लस वन कर दो तो सेवन आ जाएगा। तो देखिए यहाँ हो क्या रहा है, अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव मतलब क्रमबद्ध, क्रमबद्ध मतलब पहले प्लस हो रहा है, फिर पहले एक प्लस हो रहा है, फिर एक माइनस हो रहा है, फिर प्लस एक हो रहा है, फिर माइनस एक हो रहा है, फिर प्लस एक हो रहा है, इस तरह से ये कोड बन रहा है। अब आपको कोड बनाना है फोर सिक्स एट थ्री। अब देखो इसके लिए तो बहुत ईजी हो जाएगा। अब आपको इसका जो नब्ज है आपने इसकी पकड़ ली है, तो फोर सिक्स एट टू थ्री ये आपका कोड है। तो इसके लिए कैसे कोड बनेगा, देखिए शुरू इसने कहाँ से किया था, प्लस वन से शुरू किया था, तो हम भी प्लस वन से शुरू करेंगे। तो पहले प्लस वन करेंगे, अगले वाले में माइनस वन, उसके बाद प्लस वन, उसके बाद माइनस वन, उसके बाद प्लस वन, ठीक है। अब देखिए फोर प्लस वन क्या हो जाएगा, फाइव, सिक्स माइनस वन क्या हो जाएगा, फाइव, एट प्लस वन क्या हो जाएगा, nine, two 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 minus one क्या हो जाएगा, वन, और थ्री प्लस वन क्या हो जाएगा, फोर। तो फाइव फाइव नाइन, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, five five nine one four, five five nine one four का है जी ऑप्शन नंबर ए। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट उत्तर हो जाएगा इसका, ठीक है। आई होप आपको ये समझ आ गया होगा। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है देखते हैं। ओके, थोड़ा सा रब कर लेता हूँ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये देखिए ये क्या कह रहा है, one twenty eight sixty four thirty two. तो यहाँ पे पूछ रहा है यहाँ क्या आएगा, सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चन है। तो देखिए सीरीज से रिलेटेड क्वेश्चन है तो इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए यहाँ हो क्या रहा है, बत्तीस बत्तीस गुणा दो कितने होते हैं, चौंसठ, चौंसठ गुणा दो होते हैं एक सौ अट्ठाईस। तो बत्तीस बत्तीस तो कितने गुणा दो बत्तीस होते हैं, देखिए हर एक टर्म में दो दो से मल्टीप्लाई हो रहा है। तो ये जो बत्तीस की टर्म है तो एक्स, तो ऐसी यहाँ पे कौन सी टर्म मैं लिखूं कि उतने गुणा दो बत्तीस हो जाए, ठीक है, इस तरह से ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो और बत्तीस गुणा दो कितने होते हैं, बत्तीस गुणा दो होते हैं चौंसठ, और चौंसठ गुणा दो कितने होते हैं, चौंसठ गुणा दो होते हैं एक सौ अट्ठाईस। तो देखिए सीधी सीधी बात है, यदि मैं यहाँ पे सोलह लिख दूंगा तो सोलह गुणा दो कितने हो जाएंगे बत्तीस, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा सोलह, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। तो आई होप आपको यहाँ पे सभी क्वेश्चन अच्छे से आपको समझ आ गए होंगे। अब मैं बात करता हूँ जो हमने पीछे दो क्वेश्चन छोड़ दिए थे। देखिए हमने दो क्वेश्चन स्टार्टिंग में छोड़ दिए थे जिनमें मैंने कहा था कि इनको मैं लास्ट में सॉल्व करूँगा, ठीक है। अब चलते हैं उनकी ओर और उनको देखते हैं कि वो क्वेश्चन आपसे क्या डिमांड कर रहे हैं, ठीक है। अब एक मिनट आप वेट करना। तो देखते हैं ये क्वेश्चन नंबर 83 क्या डिमांड कर रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 83 क्या बोल रहा है, a man speed with the current is 15 kilometre per hour and the speed of the current is 2.5 kilometre per hour, the man speed against the current is. देखिए ये भी आसान सा क्वेश्चन है, बस थोड़ा इसमें आपको सोचने की जरूरत है। अब वेट अ मिनट, हाँ थोड़ा सा आपको इसमें क्या है सोचने की जरूरत है। कैसे सोचना है आपने, अब देखिए आपको एक एग्जाम्पल देता हूँ मैं, ठीक है। ये बोट एंड स्ट्रीम वाले क्वेश्चन है, बोट एंड स्ट्रीम वाले। देखिए ये नदी है, ठीक है, ये नदी है और ये नदी क्या है, ऐसे बह रही है, ठीक है, ऐसे बह रही है, नीचे को बह रही है, ऐसे नीचे को बह रही है ये। अच्छा अब, अब क्या होता है, देखिए यहाँ पे मैं कश्ती बना रहा हूँ, ऐसे कश्ती बना रहा हूँ एक, ठीक है, ऐसे, ओके। अब देखिए आप, आप थोड़ा सा एज्यूम कीजिए खुद से, ठीक है। अभी देखिए ये कश्ती मैंने इसमें, मैंने ना तो मैंने इसमें किसी नाविक को बिठाया है, नाविक मतलब कश्ती को चलाने वाला। अब ये खाली कश्ती है। अब देखिए अब यहाँ पे इसने क्या करना है, ये ए पॉइंट है यहाँ पे, ठीक है, ये ए पॉइंट है, एक मिनट, ये ए पॉइंट है और कहीं यहाँ जाके लास्ट में जाके ये बी पॉइंट है, ठीक है। इनके बीच का डिस्टेंस है मान लीजिए साठ किलोमीटर, साठ किलोमीटर डिस्टेंस है, ठीक है। अभी क्या है, अभी है क्या, और ये जो नदी बह रही है नीचे को बह रही है, डाउन स्ट्रीम बह रही है, डाउन स्ट्रीम का मतलब नीचे को बह रही है ये, ठीक है, ऐसे नीचे को बह रही है, ऐसे इसका पानी नीचे की ओर जा रहा है। अब देखिए ऑब्वियस सी बात है क्योंकि इसका ढलान जो स्लोप है नीचे की ओर है, तो यदि इसमें कोई भी ना बैठा हो, कोई भी देखिए अभी इसमें कोई भी नहीं बैठा है, तो क्या है, क्या ये जो नाव है ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक कभी पहुंच सकती है? तो इसका जवाब होगा बिल्कुल पहुंच सकती है। क्यों? क्योंकि जो ये पानी है ये इसको अपने साथ बहा करके ए, ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक ले जाएगा, ठीक है, ये इसका जवाब होगा, ठीक है। अच्छा यदि अब मैं ऐसा कर दूं, अब देखिए मान लीजिए इस पानी का बहाव है, पानी का बहाव कितना है, तो पानी का बहाव मैं बोलता हूँ कि दो किलोमीटर है, दो किलोमीटर पर आवर है, दो किलोमीटर पर आवर है, मतलब एक घंटे में ये दो किलोमीटर आगे तक जा सकती है। तो आप मुझे बोलोगी, अब मुझे आप बताओ कि ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक ये किश्ती कब कितने में पहुंचेगी? तो देखिए गति कितनी होती है, गति बराबर है दूरी बटा दूरी बटा समय, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो मतलब गति क्या होती है, speed, speed is equal to distance upon distance upon distance upon time. अब देखिए आपने निकालना क्या है, आपने टाइम निकालना है यहाँ पे कि कितने टाइम में ये ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक पहुंचेगी। तो टाइम इधर को ले, टाइम को मैं एक जगह ले आता हूँ, तो time is equal to distance divided by speed, distance divided by speed is equal to time. तो देखिए डिस्टेंस कितना है हमारे केस में 60 किलोमीटर और स्पीड कितनी है 2 किलोमीटर पर आवर, तो 30, तो कितने आवर लगेंगे इसको टाइम, 30 आवर, 30 आवर। देखिए यहाँ पे मैं अभी मैं क्या कर रहा हूँ, बस आपको समझा रहा हूँ, अभी आप समझिए, कुछ लिखिए मत, ठीक है, समझते रहिए। तो टाइम कितना है, 30 आवर आपको लग रहे हैं ए पॉइंट से बी पॉइंट तक जाने में। कब लग रहे हैं 30 आवर? जब आप क्या कर रहे हो, कोई भी इसके अंदर नहीं है। इसका मतलब यदि कोई भी इसके अंदर नहीं बैठा है तब भी ये ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक जा सकती है। क्यों? क्योंकि जो ये पानी का बहाव है ये इसे बहा करके ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक ले जा सकता है। अच्छा अब मैं बात करता हूँ किस चीज़ की, अब मैं बात करता हूँ जब इसके अंदर कोई नाव, नाविक बैठा है और उसे चला रहा है, ठीक है। अब देखिए जैसे ही इसके अंदर कोई नाविक बैठता है तो क्या करता है, वो चलाना शुरू कर देता है। जैसे ही इसको चलाना शुरू करता है तो इस ये नाव क्या है, गति पकड़ना शुरू करती है। अब देखिए जो ये नाव चल रही है, अब अब ये इस जो ये नाव की गति है, मान लीजिए नाव की गति है जो चला रहा है वो, क्योंकि वो नाव चला रहा है, अब इसके ये गति अपनी स्पीड है वो गेन कर लेगी अपनी। मान लीजिए इसकी स्पीड है, इसकी स्पीड है पचपन किलोमीटर, पचपन किलोमीटर, या फिर मैं बोल दूं अट्ठावन किलोमीटर, अट्ठावन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। वो वो इतने तेज, मतलब जो ये इसमें अंदर, इसके अंदर जो नाविक बैठा है वो इसको अब चलाने लग गया, और जो चला रहा है तो इसकी स्पीड कितनी है अब अट्ठावन किलोमीटर पर आवर है। अभी ध्यान रखना सिर्फ मैं बोट की बात कर रहा हूँ, इस बोट ही बोट की स्पीड है अट्ठावन किलोमीटर पर आवर, ठीक है। तो अब देखिए क्योंकि ये नीचे की ओर जा रही है, डाउन स्ट्रीम जा रही है, तो तो अब इसमें दो फैक्टर आपके प्ले में आएंगे। एक तो क्या, एक तो जो नाविक बोट चला रहा है, पहली बात तो ये स्पीड जो गेन करेगी, ठीक है, ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक का जो डिस्टेंस वो कवर करेगी, पहली बात तो वो, तो उसकी अपेरेंट स्पीड कितनी होगी, मतलब कितने टाइम में वो ए, ए, ए से लेकर बी तक पहुंचेगी। अब देखिए यहाँ पे दो दो स्पीड ऐड हो जाएंगी, दो दो स्पीड ऐड होने का मतलब क्या है, पहली बात तो अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से जो नाविक इसके अंदर बैठा है वो इस बोट को चला रहा है, एक स्पीड तो वो है, और दूसरी स्पीड कौन सी है, क्योंकि दो किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये पानी बह रहा है तो दो किलोमीटर स्पीड पानी की है, तो टोटल स्पीड कितनी हो जाएगी यहाँ पे, अट्ठावन प्लस दो, साठ किलोमीटर पर आवर हो जाएगी, ठीक है। और ये फिर अगर साठ किलोमीटर पर आवर स्पीड है और इनके बीच का डिस्टेंस भी साठ किलोमीटर, तो एक घंटे के अंदर ये पूरा डिस्टेंस ट्रैवल कर देंगे। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि जब भी कोई चीज़ पानी के अंदर ट्रैवल कर रही होती है तो उसके, उसकी जो स्पीड है, यदि वो डाउन स्ट्रीम जाती है तो स्पीड में इजाफा होता है, यानी स्पीड में एडिशन होता है जो इसकी एक्चुअल स्पीड है, ठीक है। जैसे बोट हमने देखा था कि बोट की एक्चुअल स्पीड तो अट्ठावन किलोमीटर थी, पर क्योंकि दो किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जो पानी वो चल रहा था, तो अब कितनी स्पीड होगी उसकी, टोटल स्पीड कितनी होगी उसकी, सिक्सटी किलोमीटर पर आवर। तो यदि मैं ए पॉइंट से लेकर बी पॉइंट तक बात करूं तो वो ज़्यादा जल्दी पहुंच जाएगा, क्योंकि उसका पानी जो बह रहा होगा वो भी उसकी हेल्प करेगा ज़्यादा जल्दी उसको वहाँ पर पहुँचाने में, ठीक है। तो सिमिलरली इसका रिवर्स केस हो जाता है क्या, यदि वो अब ये बोट यदि बहे पानी की उल्टी धारा में, अब देखिए उल्टी धारा में बहने का क्या मतलब है, देखिए अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से बोट चल रही है, ये ये बोट की ये बोट की स्पीड है अपनी, ठीक है। अब देखिए ये ये बोट किस तरह की है, ये वो चप्पू चलाने वाली बोट नहीं है, ये इलेक्ट, ये इलेक्ट्रिकल बोट्स नहीं होती है जो इंजन से चलती है, ये उस तरह की बोट है, ठीक है। अब देखिए अब इसी बोट को आपको धारा के उल्टी दिशा में चलाना है। अब देखिए उल्टी दिशा में क्या हो जाएगा, ये जो पानी है, पानी क्या करेगा, इसको नीचे ले जाने की कोशिश करेगा, क्योंकि इसका ढलान तो नीचे की ओर है, पर ये जा कहाँ रही होगी, ये ऊपर को जाना चाहती होगी। तो इसका मतलब क्या है, जितनी ये स्पीड है इसकी, ये अब स्पीड क्या हो जाएगी, थोड़ी इसकी कम हो जाएगी। कितनी स्पीड कम हो जाएगी, इस बार क्या करना पड़ेगा, अट्ठावन से दो और घटाने पड़ेंगे आपको। क्यों, क्योंकि दो किलोमीटर पर आवर से जो पानी है वो नीचे की ओर बह रहा है, तो अब अब कितना होगा, ये छप्पन किलोमीटर पर आवर हो जाएगा। तो यहाँ से मेरे सब, तो इस ये पूरे एग्जाम्पल से मेरे समझाने का क्या मतलब था कि यदि कोई जो boat and boat boat and ये वाटर एंड बोट वाले जो जितने भी इस टाइप की आपके क्वेश्चन होते हैं उसमें जो आपको किस तरह से इसको सॉल्व करना होता है ये मैं बेसिकली आपको समझाना चाह रहा था। अब बात करते हैं, अब आप, हम, अब हम आते हैं अपने क्वेश्चन की ओर, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ आएगा, ठीक। अब देखते हैं क्या पूछ रहा है। A man speed with current is 15 kilometre per hour. ये क्या बोल रहा है कि आदमी, एक आदमी की गति 15 किलोमीटर प्रति घंटा करंट की गति, एक करंट के साथ। अब देखो करंट के साथ मतलब करंट क्या है, what is current here, current is water. Water को ये करंट से रिप्रेजेंट कर रहा है। करंट का मतलब होता है बहाव, ठीक है। तो बहाव के साथ आदमी की गति कितनी है, 15 किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए क्योंकि बहाव की गति के साथ उसकी, उसकी स्पीड है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, यहाँ लिख रहा हूँ मैं man speed, speed with current, with current, with current, पानी के बहाव की गति के साथ मतलब एक तो आदमी की अपनी गति है, एक तो आदमी की गति है प्लस पानी की गति है, तो वो मैन स्पीड विद करंट का मतलब हुआ एक तो आदमी होगा वो कुछ अपनी गति से तैर रहा होगा, प्लस जो दूसरी, दूसरी कौन सी गति इसमें ऐड हो रही है, जितनी गति से पानी जा रहा होगा। तो ये, ये क्या है, मैन स्पीड विद करंट है। तो ये कितना है, 15 किलोमीटर। ये कि-, कितना बोल रहा है आपको यहाँ पे, 15 किलोमीटर पर आवर बोल रहा है, 15 किलोमीटर पर आवर बोल रहा है, ठीक है। अब फिर, फिर क्या कह रहा है आगे, speed of the current is 2 kilometre per hour. अब देखिए अब मैं क्या लिख रहा हूँ, speed of current, current is equal to 2 kilometre per hour, ठीक है। अब देखिए जो ऊपर वाली स्पीड है ये मैन स्पीड विद करंट, ये जो मैन स्पीड विद, क्योंकि विद करंट है, विद करंट का मतलब क्या हुआ, ये दो चीजों से मिलकर बनी है, एक man speed, man speed plus current speed, current की कितनी गति है मतलब पानी की कितनी गति है, दो चीजों से मिलकर बनी है ये ऊपर वाली क्वांटिटी। और नीचे वाली क्या बोलता है कि स्पीड ऑफ द करंट है वहां पे 2 किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए ये ऊपर वाली क्वांटिटी जो कि 15 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसमें अब देखिए दो क्वांटिटी है, एक मैन स्पीड एक करंट। अब करंट तो आपको गिवन है, करंट की स्पीड तो आपको गिवन है 2 किलोमीटर पर आवर। यदि मैं उसको ऊपर वाली, इस, ऊपर वाली करंट की वैल्यू में डाल दूं तो यहाँ से आप आदमी की एग्जैक्ट गति निकाल पाओगे कि कितनी गति से वो तैर रहा है, उसकी खुद की कितनी तैरने की कितनी स्पीड है उसकी। तो यदि यहाँ देखिए, यहाँ मैं क्या निकालता हूँ, देखो मैन स्पीड प्लस करंट, देखिए मैन स्पीड प्लस करंट का मतलब वो क्या हुआ कि आदमी की गति पानी के साथ कितनी है, पानी के बहाव के साथ, वो है 15 किलोमीटर प्रति घंटा। और यहाँ देखिए पानी की गति खुद की कितनी है, करंट की गति 2 किलोमीटर प्रति घंटा। तो देखिए मैन स्पीड, मैन स्पीड तो मैं क्या, क्या लिख रहा हूँ, man speed plus two, plus two hour is equal to, two hour नहीं, plus two is equal to fifteen, ठीक है, टू नहीं टू पॉइंट फाइव है, ये टू पॉइंट फाइव है, ठीक है। तो plus two point five is equal to fifteen. तो यहाँ से आदमी की खुद की गति कितनी आई, मैन स्पीड, मैन स्पीड निकल के आई यहाँ पे पंद्रह माइनस टू पॉइंट फाइव, तो ये आ गया आपका बारह पॉइंट फाइव किलोमीटर प्रति आवर प्रति घंटा, ठीक है। तो मैन की एक्चुअल स्पीड कितनी है उसकी 12 किलोमीटर प्रति घंटा, और पानी के साथ उसकी कितनी स्पीड है 15 किलोमीटर प्रति घंटा। तो पानी की कितनी खुद की स्पीड है 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा। अब देखिए वो क्या पूछ रहा है कि उसी आदमी की गति स्पीड, अब देखिए the man speed The man speed against the current is. अब देखिए विद द करंट का मतलब है करंट की गति के साथ, मतलब जब वो पानी के बहाव के साथ बह रहा है, जब वो पानी के बहाव के साथ बह रहा है तब उसकी स्पीड 15 किलोमीटर है। तो पानी के बहाव के साथ इसका मतलब क्या हुआ कि मैन की स्पीड प्लस करंट की स्पीड, और अगेंस्ट का मतलब क्या हुआ, मैन की स्पीड माइनस करंट की स्पीड, क्योंकि वो उल्टी दिशा में बह रहा है पानी, क्योंकि तैर उल्टी दिशा में रहा है और पानी नीचे की ओर बह रहा है। देखिए man speed, man speed against, against current, तो ये क्या हो जाएगा 12.5 माइनस 2.5, तो ये क्या बन जाएगा 10 किलोमीटर पर आवर, जो कि आपका उत्तर भी है। तो आपका उत्तर यहाँ पे क्या होगा 10 किलोमीटर पर आवर, तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट उत्तर है। आई होप दोस्तों आपको ये क्वेश्चन समझ आया होगा कि मैंने किस तरह से यहाँ पे आपको समझाने की कोशिश की है। तो बोट एंड स्ट्रीम से रिलेटेड ये क्वेश्चन था। यदि इस तरह के क्वेश्चन कोई भी आपको आते हैं तो मैंने थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट के बारे में बता दिया है, तो ये आप कॉन्सेप्ट का थोड़ा सा यूज़ कर सकते हैं और आई होप कि आप यदि इस तरह से कोई क्वेश्चन आए आप उसको टैकल कर पाओ एग्जाम में, ठीक है। अब बात करते हैं, एक क्वेश्चन और था प्रॉफिट एंड लॉस से रिलेटेड ये क्वेश्चन था। अब इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। थोड़ा सा मैं क्या कर देता हूँ, अपने ब्लैक बोर्ड को एक बार क्लियर कर लेता हूँ थोड़ा सा, ठीक है। तो वेट अ मिनट, तो चलिए देखते हैं ये सवाल आपसे क्या डिमांड कर रहा है। तो क्वेश्चन नंबर 82 क्या है, क्या कह रहा है, Komal, Komal buys an article, wait a minute, इसको मैं चार्जिंग पे लगा देता हूँ। तो कोमल ने कितने में खरीदा था, Komal buys an article at discount of 25%, at what percentage above the cost price should he sell it to make a profit of 25% over the original list price। अब देखिए ये क्या कहना चाह रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो कोमल, कोमल ने कुछ खरीदा, आर्टिकल का मतलब है कुछ भी उसने खरीद लिया, कुछ भी हो सकता है आर्टिकल का मतलब, जैसे कि आपकी घड़ी खरीदी उसने, चेयर खरीदी, कुछ भी खरीद सकती है वो। उसने खरीदा कितने पे, 25% के डिस्काउंट पे खरीदा उसने, ठीक है। मान लीजिए कोई चीज़ थी 100 रुपये की, तो उसने 25% की डिस्काउंट पे खरीदी, ठीक है। तो यदि उसने 25% के डिस्काउंट पे खरीदी तो 75 रुपये की होगी वो, ठीक है। At what percentage above the cost price, ठीक है। तो ये अभी उसके लिए कॉस्ट प्राइस क्या हो गया, अब देखिए लिस्ट प्राइस तो उसकी जो लिस्टेड प्राइस था वो 100 रुपीज़ था, पर उसने कितने में खरीदी वही चीज़ 75 रुपये में खरीदी, क्योंकि उसने 75 रुपये में खरीदी तो ये कॉस्ट प्राइस उसका कितना हो गया, 75 रुपये हो गया, ठीक है। और लिस्ट प्राइस कितना हो गया, लिस्ट प्राइस जो उसकी लिस्ट, लिस्ट था कितना प्राइस था, ये लेट किया है हमने, ठीक है। माना कि हमने उसके ऊपर 100 रुपीज़ उसके पास लिस्ट, लिस्ट प्राइस है उसका, तो list price is equal to let, यहाँ किया मैंने let list price is equal to 100, तो उसका कॉस्ट प्राइस क्या हो गया, यदि लिस्ट प्राइस 100 है तो क्योंकि twenty five, 25% का डिस्काउंट हुआ है उसको, तो डिस्काउंट का मतलब है कि प-, पच्चीस, पच्चीस प्रतिशत की छूट हुई है, तो 100 का 25% कितना होता है, 100 का 25% निकालना है आपको, तो 100 मल्टीप्लाइड बाय 20%, तो 100 मल्टीप्लाइड बाय 20% का मतलब होता है वन अपॉन हंड्रेड, तो twenty five by hundred, hundred hundred पच्चीस, ठीक है। इसलिए हम क्या करते हैं परसेंटेज वाले केस में 100 एज इन रेफरेंस की तरह यूज करते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, तो उसके लिए कितना का कॉस्ट प्राइस हो गया उसका, उसी चीज़ का पचास सेवेंटी फाइव उसके लिए कॉस्ट प्राइस हो गया। अच्छा, अब क्या करना है, at what percentage above the cost price should he sell it to make profit of 25% over the original list price.
अब देखिए क्या कह रहा है, लागत मूल्य के ऊपर कितने प्रतिशत पर उसे वास्तविक मूल्य से पच्चीस प्रतिशत लाभ कमाने के लिए इसे बेचना होगा। अब देखिए कितने लागत मूल्य से ऊपर, ठीक है, कितने प्रतिशत पर उसे वास्तविक मूल्य से पच्चीस प्रतिशत लाभ करवाने के लिए। अब देखिए अगर उसे वास्तव, अब देखिए इसका लिस्ट प्राइस क्या है, हंड्रेड रुपीज है। अब अब क्या कह रहा है ये कि इस हंड्रेड रुपीज से ऊपर, ठीक है, इस हंड्रेड रुपीज को रेफरेंस मानते हुए उसे कितने में से बेचना पड़ेगा कि उसे पच्चीस प्रतिशत लाभ हो, किसकी रिस्पेक्ट में, यहाँ पे लिस्ट प्राइस के रिस्पेक्ट में। अब क्या कर रहा हूँ मैं, आप थोड़ा यहाँ पे कंफ्यूज हो रहे होंगे कि प्रॉपर एक लैंग्वेज आपको, लैंग्वेज की तरह आपको लिखवाता हूँ इसको, ठीक है, तब आपको थोड़ा अच्छे से समझ आएगा। अब मैं क्या कर रहा हूँ, इसको लैंग्वेज की, एज एन लैंग्वेज की फॉर्म में आपको लिखवा रहा हूँ। वेट अ मिनट, लैंग्वेज थोड़ी सी मैं आपको लिए लिख के लाया हूँ, थोड़ा सा इसको देख लेता हूँ ताकि आप कोई प्रॉपर लैंग्वेज यहाँ पे मिल सके। ओके, देखिए अब इसको लिखना शुरू कर रहा हूँ। ये क्या बोल रहा है, लेट लिस्टेड प्राइस भी, देखिए जो लिस्ट प्राइस को लेट करता हूँ सबसे पहले, लेट लिस्टेड प्राइस भी, तो let listed price be is equal to hundred, ठीक है, मान ला, माना मैंने, ठीक है, अपनी ओर से माना है कि हंड्रेड। तो अब आप कॉस्ट प्राइस निकालना है, cost price at twenty five percent discount, twenty five percent discount, discount. अब कॉस्ट प्राइस क्या होगा, यदि पच्चीस प्रतिशत का डिस्काउंट उसके ऊपर मिल रहा है तो उसका कॉस्ट प्राइस क्या होगा। तो देखिए इसको किस तरह से निकालते हैं, तो ये होगा लिस्ट प्राइस, इसका फॉर्मूला क्या होता है, इसका फॉर्मूला होता है list price, list price P R I C E, ठीक है, list price minus minus discount, discount multiplied by hundred, ये इसका फॉर्मूला है, ठीक है। तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस कैसे निकलेगा, तो कॉस्ट प्राइस क्या हो जाएगा, जब पच्चीस प्रतिशत का डिस्काउंट है, लिस्ट प्राइस कितना है, hundred, hundred minus twenty five discount, क्योंकि डिस्काउंट है इसलिए माइनस कर रहा हूँ, किससे, लिस्ट प्राइस से, ठीक है, क्योंकि डिस्काउंट मिल रहा है तो मतलब हंड्रेड से तो कम ही होगा, कितना कम होगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट। डिस्काउंट कितना है भाई, ट्वेंटी फाइव परसेंट डिस्काउंट है, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट को कैसे लिख, लिख सकता हूँ मैं, twenty five divided by hundred, multiply, multiply किससे करना है, फिर से आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, तो हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, तो हंड्रेड माइनस ट्वेंटी फाइव कितना हो गया, कॉस्ट प्राइस निकल के आ गया आपके पास कितना, सेवेंटी फाइव आपके पास कॉस्ट प्राइस निकल के आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे कॉस्ट प्राइस निकल के आ गया सेवेंटी फाइव परसेंट। अब बात करते हैं सेल कितने में करना है, sell at twenty five percent profit. अब देखिए वो क्या बोल रहा है कि अब, अब आपको इसको बेचना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या लिख रहा हूँ, sell at twenty five percent profit, profit on R S hundred rupees marked price, ठीक है, मार्क्ड प्राइस।
प्राइस। अब ये क्या कह रहा है कि अब आपको इसको 25% के लाभ के ऊपर बेचना है। अब देखिए जब भी आप लाभ प्रतिशत निकालते हो तो आपको एक किसी न किसी किसी के रेफरेंस में लाभ निकालते हो आप हमेशा ही, ठीक है। अभी जो लाभ ये पूछ बोल रहा है ये निकालना है आपको लिस्ट प्राइस के रेफरेंस में। ये बोल रहा है कि लिस्ट प्राइस से 25% लाभ पे आपको इसको बेचना है, ठीक है। जो मान लीजिए ये एक मैगी का पैकेट है, इसके ऊपर हंड्रेड लिखा है, लिस्ट प्राइस हंड्रेड है, पर आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट ऑफ मिल रहा था बाजार में, तो आपको ये पचहत्तर रुपये का पड़ा। अब आपने किसी को आगे बेचना है ये, ठीक है। अब आगे कैसे बेचना है आपको, आपको जितना इसके ऊपर प्राइस लिखा हुआ है, जैसे यहाँ पे हंड्रेड लिखा है, तो इस आपको इस प्राइस के पच्चीस प्रतिशत लाभ के बेचना है। मतलब आपको ये एज्यूम करके चलना है कि आपको ये सौ रुपये का पड़ा है और अब आपको इसको पच्चीस प्रतिशत के लाभ पे बेचना है। तो अब आप इसको कितने में बेचोगे, एक सौ पच्चीस रुपये में बेचोगे इसको आगे, ठीक है। तो यही ये कहना चाहता है, sell at twenty five percent profit on R S hundred rupees mark price, ठीक है। तो कितने, तो उसमें क्या हो जाएगा, तो इसका क्या हो जाएगा, तो उस समय सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा इसका। अब देखिए हंड्रेड में इस बार प्लस होगा, क्यों, क्योंकि इस बार आपको प्रॉफिट पे बेचना है वो, ठीक है। पिछली बार आपको डिस्काउंट मिल रहा था तो हंड्रेड से माइनस होता है, इस बार प्लस हो जाएगा। हंड्रेड प्लस यहाँ पे क्या होगा, hundred plus profit, profit percent, profit percent multiplied by hundred, इस तरह से होगा। तो देखिए, तो हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट कितना हुआ आपको, प्रॉफिट परसेंट हुआ है आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट प्रॉफिट, तो twenty five divide by hundred multiplied by hundred कर दिया मैंने, तो हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, तो इस बार हंड्रेड प्लस ट्वेंटी फाइव कितने हो गए, वन ट्वेंटी फाइव हो गए, ठीक है। तो ये सेलिंग प्राइस कितना हो गया इस बार, वन ट्वेंटी फाइव हो गया। अच्छा, तो, तो कितने, अब देखिए क्वेश्चन क्या पूछ रहा था, at what percentage above the cost price should he sell it to make a profit of twenty five percent over original price. अब देखिए, अब हमें क्या करना है, अब हमें प्रॉफिट निकालना है। सबसे पहले क्या करना है हमें, अब हमें यहाँ पे प्रॉफिट निकालना है। देखिए अब मैं निकाल रहा हूँ यहाँ पे प्रॉफिट, तो प्रॉफिट क्या हो जाएगा, प्रॉफिट क्या होगा, क्योंकि कॉस्ट प्राइस कितने का पड़ा आपको, कॉस्ट प्रॉफिट क्या होता है, cost price minus selling price, ठीक है, sorry selling price, selling price minus cost price, ठीक है, तभी तो प्रॉफिट होगा ये जब सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा और कॉस्ट प्राइस उसका कम होगा। सेलिंग प्राइस कितना है इस बार आपका वन ट्वेंटी फाइव, और आपको कितने में पड़ा था वो सेवेंटी फाइव का, तो इसमें कितने का होगा आपको फिफ्टी, आपको यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ का प्रॉफिट हो गया। कितने का हो गया, फिफ्टी रुपीज़ का प्रॉफिट हो गया टोटल, ठीक है। अब आपको ये प्रॉफिट परसेंट निकालना है, तो ये प्रॉफिट परसेंट निकालना है आपको, तो प्रॉफिट परसेंट का क्या फॉर्मूला होता है, profit multi profit divided by cost price multiplied by hundred. तो प्रॉफिट कितना को आपको फिफ्टी का, और आपने खरीदा कितने में था, आपने सेवेंटी फाइव में खरीदा था, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो जब आप इसको काटोगे, ठीक है, जब आप इसको काटोगे तो काट के क्या उत्तर आएगा आपका sixty six point six seven percent, sixty six point six seven, ये आपका क्या आ जाएगा उत्तर, प्रॉफिट परसेंट आएगा, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन आपका प्रॉफिट परसेंट आ जाएगा। तो इस तरह से आपका क्या उत्तर हो जाएगा इसका, सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन इसका उत्तर हो जाएगा। अब थोड़ा जूम करके देखते हैं कौन से ऑप्शन में सिक्सटी सिक्स पॉइंट सेवन देता है। Wait a minute, okay, seventy five, this is not seventy five, ओके ओके, ये देखिए ऑप्शन नंबर डी जो है आपका, इसमें कितना उत्तर देता है, sixty six point six seven देता है ये। तो इस तरह से इसका उत्तर निकल जाएगा। तो आई होप दोस्तों जितना भी हमने मैथमेटिक्स का सेक्शन यहाँ पे किया है वो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा, ठीक है। अब यदि कोई भी क्वेश्चन आपको कोई भी डाउट रहता है तो डाउट आप मुझसे कहाँ पूछ सकते हो, इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हो। मैंने अपनी प्रोफाइल का लिंक नीचे गिवन है डिस्क्रिप्शन में। और साथ ही साथ यदि आपको कोई क्वेश्चन यहाँ पे गलत नजर ऐसा लगता है कि मैंने वो गलत करवाए हैं या कहीं कॉन्सेप्ट में कुछ मिसिंग हो गया है तो भी आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, ताकि फ्यूचर में जो बच्चे इन वीडियोज़ को देखें वो उनको करेक्ट, एकदम करेक्ट कंटेंट मिले। साथ ही साथ यदि आपके जो आप मुझे मेंशन करोगे कमेंट में कि ये आपने गलत बताया तो उसको मैं हाईलाइट कर दूंगा, पिन कर दूंगा, ताकि जो आने वाले फ्यूचर के बच्चे हैं जो मेरी वीडियोज़ को देखेंगे उनको करेक्ट एकदम इन्फॉर्मेशन मिल जाए। तो अब हम क्या करेंगे, इसी पार्ट का एनालिसिस करेंगे, ठीक है। हम देखेंगे कि इससे कौन कौन से पोर्शन से आपसे क्वेश्चन पूछे गए थे, जैसे कि हम हर एक पार्ट के बाद एनालिसिस करते हैं, ठीक है। तो अब हम क्या करने वाले हैं, एनालिसिस वाले सेक्शन की ओर जाएंगे। तो चलिए दोस्तों इसको, इसका एनालिसिस करते हैं। तो इसमें आप देख सकते हैं कि आपको टाइम एंड वर्क से एक प्रश्न पूछा गया था, एज प्रॉब्लम से आपको एक क्वेश्चन पूछा गया था, टाइम सॉरी टाइम एंड क्लॉक से फर्स्ट में क्या था, टाइम एंड क्लॉक, और अब थर्ड पे क्या है, टाइम एंड वर्क, वर्क से भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, अल्फाबेटिकल रीजनिंग से एक क्वेश्चन था, कोडिंग एंड डिकोडिंग से दो प्रश्न थे, ठीक है, और ब्लड रिलेशन से एक था, फाइंड ऑड वन आउट इससे रिलेटेड एक था, कॉमन सेंस से रिलेटेड एक था, ठीक है, कॉमन सेंस से रिलेटेड भी आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया था, सीरीज फॉर्मेशन से एक था, और फाइंड रिलेशन, रिलेशन फाइंड करना होता है आपको, जैसे कि ये ईयर वाला था, ईयर नोज, ठीक है, उस तरह से हार्ट वगैरह वाला, तो हार्ट वहाँ पे पेयर में एग्जिस्ट नहीं कर रहा था, तो उस तरह से आपसे क्वेश्चन ये भी पूछा गया था। जनरल मैथमेटिक्स से दो क्वेश्चन थे। अब बोलोगे आप जनरल मैथमेटिक्स क्या होती है, वही बॉडमास जिसमें हमने यूज़ किया था प्लस माइनस वाली, ये जनरल मैथमेटिक्स है, इतना आपको आना चाहिए। अब परसेंटेज से यहाँ पे दो प्रश्न पूछे गए थे परसेंटेज से, ठीक है। उसके बाद इनइक्वालिटी से एक क्वेश्चन था, इनइक्वालिटी क्या होती है, ग्रेटर देन लेस देन वाली, कि ए बी से बड़ा है, बी सी से लंबा है, इस तरह से कुछ। कैलेंडर प्रॉब्लम से एक क्वेश्चन था, और यहाँ पे लिखा है मैंने profit plus loss and simple and compound interest, यहाँ लिखा है मैंने वन प्लस जीरो, इसका मतलब क्या है, वन, वन प्लस जीरो का मतलब क्या है, वन, वन है किसको रिप्रेजेंट करता है कि फर्स्ट वाले टॉपिक से आपसे क्वेश्चन पूछा गया था प्रॉफिट एंड लॉस से, प्लस जीरो किसको रिप्रेजेंट करता है कि सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट से आपसे कुछ नहीं पूछा गया। सिमिलरली नीचे मैंने दो, दो टॉपिक साथ में लिखे हैं, speed distance time plus boat and stream. तो स्पीड डिस्टेंस एंड टाइम से आपसे कुछ कोई क्वेश्चन नहीं पूछा गया, जबकि बोट एंड स्ट्रीम से आपसे एक क्वेश्चन पूछा गया। तो यहाँ पे आप क्या देखेंगे, इस वाले क्वेश्चन को आप ढंग से एनालाइज कीजिए question paper को, तो आप क्या देखेंगे, देखिए जितने भी टॉप टॉपिक है मोस्ट मोस्टली क्या किया है, हर एक टॉपिक को यहाँ पे कवर इन्होंने कर रखा है, हर एक टॉपिक से टच करते हुए उन्होंने क्वेश्चन पूछे हैं। तो इसलिए मैं बार बार कहता हूँ कि जितने भी क्वेश्चन, जितने भी टॉपिक्स में यहाँ मेंशन करता हूँ एनालिसिस में, वो सारे के सारे इंपॉर्टेंट होते हैं। जहाँ मैं डैश लगा रहा हूँ इसका मतलब ये नहीं है कि वो प्रश्न कभी नहीं आए हैं, उससे क्वेश्चन नहीं आएंगे, वो कभी ना कभी किसी ना किसी साल में बीएड में उस रिलेटेड प्रश्न पूछे गए। तो ये सारे के सारे टॉपिक क्या हो जाते हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट, और इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है ये। ये किसका एनालिसिस देख रहे हैं हम, दो हज़ार उन्नीस का है ये, ठीक है।
तो मेरे कहने का क्या मतलब है, मेरे कहने का ये मतलब है कि ओके एक मिनट मिनट तो मेरे कहने का ये मतलब है जितने भी ये टॉपिक्स हैं सारे के सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, सबको आपने देख करके जाना है कि कोई भी क्वेश्चन यदि आ जाए तो एटलीस्ट आप वहाँ पे क्या कर पाओ, अटैम्प्ट इनको ईजिली वहाँ पे कर पाओ। तो आई होप दोस्तों आपको ये मेरी जो वीडियो मैं यहाँ पे बनाता हूँ एनालिसिस के साथ ये अच्छी लग रही होंगी। और जो मैं जितनी भी मैथमेटिक्स पढ़ाता हूँ आपको, मैं अपने से कोशिश करता हूँ बेस्ट टू बेस्ट बनाने की। आप मुझे कमेंट के माध्यम से बता सकते हो कि मुझे क्या इंप्रूव करने की ज़रूरत है, क्या मैं जो आपको पढ़ाता हूँ क्या आपको समझ आता है। यदि तो जितने भी आपके फीडबैक्स है वो मुझे कमेंट के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। तो अपने जो जितने भी आपके दोस्त बीएड की तैयारी कर रहे हो कर रहे हैं तो उनके साथ इन वीडियोस को आप शेयर कर सकते हैं, टेलीग्राम के लिंक को भी शेयर कर सकते हैं ताकि उनकी भी जो प्रेपरेशन में है वो कुछ ना कुछ मदद हो जाए। तो हम क्या करेंगे, जल्द ही मिलेंगे नेक्स्ट पार्ट के साथ। तब तक के लिए थैंक यू सो मच.